नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि drofem tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, drofem tablet को कैसे लेना चाहिए और drofem tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि drofem tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। ड्रोफेम एक ब्रांड नेम है। drofem tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। drofem tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन ड्रोटावेरिन 80 mg और मेफेनामिक एसिड 250 mg होता है। drofem tablet का उपयोग पेट में दर्द होने पर और पेट में ऐंठन होने पर किया जाता है। drofem tablet पेट के दर्द और पेट की ऐंठन को ठीक करती है। इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान भी दर्द से राहत पाने के लिए drofem tablet का उपयोग किया जाता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में drofem tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में drofem tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, मुंह में सूखापन होना, पेट में जलन होना, भूख का कम होना और शरीर में कमजोरी होना आदि साइड इफेक्ट्स drofem tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि drofem tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। drofem tablet को खाली पेट लेने की वजह से पेट में जलन हो सकती है, इसलिए drofem tablet को कुछ खाने के बाद ही लेना चाहिए। 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर drofem tablet को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं। drofem tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको drofem tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि drofem tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लिवर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर और पेट में अल्सर होने पर drofem tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना drofem tablet को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए drofem tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी डॉक्टर drofem tablet को लेने की सलाह तभी देते हैं जब drofem tablet का देना बहुत ही जरूरी हो। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि drofem tablet स्तनपान करा रही महिलाओं के दूध में निकलती है या नहीं। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को drofem tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को drofem tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका drofem tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।